नमस्कार सातियों एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्मार्ट स्टडी वितारजे में आज हम इस वीडियो लेक्चर में सविधान की बारा अनुशूचियों को याद करने की एक ट्रिक के बारे में डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार सविधा की बारा अनुशूचियों को टिप पर याद रख सकें तो चलिए सुरू करते हैं क्या ट्रिक है कि इसकी ट्रिक जो है वो है एस एस और ऐसी जन सबा से बदला पंचनगर अर्थाद यह जो एक सेंटेंस है उसको आपको याद करना पड़ेगा और इसके आधार पे आपकी बारा अनुशूचियां जो मूल सभीदान में आठी अनुशूचियां है अपन जानते हैं बाद में उसमें चार अनुशूचियां समय समय पर जोड़ी गए और आज वर्तमान में यहीं सभीदान की बात करें तो बारा अनुशूचियां है उन्हीं बारा अनुशूचियों याद करते हैं तो पहला जो ऐसा सब्द है उसमें पहला इस्टेट है अर्थात पहली अनुसूची में गुणंतीस राज्यों और साथ केंदर शासित प्रदेशों के बारे में डिस्कस किया गया है इसके बाद में जो दूसरी अनुशूची है उसमें है सैलरी वेतन के बारे में पदादीकार के वेतन और भत्ते का उलेग दूसरी अनुशूची में दिया गया है वर्तमान में अपने को पता है कि गुणंतीस राज्य और साथ केंदर साशित प्रदेश हैं उनका वर्नन पहली अनुशूची में है दूसरी ऐस मतलब सैलरी से है अर्थाद इस दूसरी अनुशूची में पदादीकारियों के वेतन भत्तों का उलेग है अर्थाद राष्टपति को कितना वेतन मिलेगा प्रधान मंत्री को कितना मिलेगा तो ये सब का वेतन बत्ते जो हैं वो इसमें बताएगा है तीसरी तीसरी अनुशूची है उस तीसरी अनुशूची में पद ग्रहन के समय ली जाने वाली सपत का उलेक है अर्थात राष्ट पती यदि पद ग्रहन करता है तो किस प्रोफार्मा में सपत ग्रहन करेगा प्रध सबह में प्रतिनी दिवति के बारे में इसमें बताई आर मतलब representation से लेंगे पर तो चोती अनुशूची में राज्यों को राज्य सबह में प्रतिनी दिवति के बारे में डिसकस्त किया गया है दुबारा रिपीट करते हैं ऐस मतलब गुणंतीस राज्य और साथ के इंदर्शाद सित्प्रदेशों का उन लेकिस में है फस्ट जो अनुशुची है उसमें और दोजनवली 2014 को आंदर प्रदेश से जब तेलंगाना को अलग बनाया गया तो उसके साथ ही गुणंतीस राज्य उसमें हो गये और आपने को पता है साथ के इंदर्शाद सित्प्रदेश है दूसरी जो है वो पदाधिकार्यों के वेतन भक्त्य के लेके है दूसरी जो अन अनुषूचि है आगे देखते हैं पांच्वए अनुषूची इसका मतलब ऐसका मतलब है अनुषूचित शेत्रों और अनुषूचित जन जाती का उल् Sounds में किया गया है कौन्से लिए अनुषूचित शेत्रों अनुषूचित ज fulfilled च्टा जो है वो जन का मतलब है शब्रम शेत्रों में जन जाती इसमें भी जन जाती है और इसमें भी जन जाती है लेकिन इसमें यह चार विसेश राज्जों का उलेक है कि असम मेगहलय, त्रिपुरा और मिजोरम के जंजाती शित्रों में जो जंजाती निवास करती है उनके लिए विशेश प्रावधन आपकी छट्टी अनुसूची में है सात्वे अनुसूची जो है वो है आपका सक्ति का बटवारा केंदर वर राज्यों के बीद सक्तियों का बटवारा सात्वे अनुसूची में दिया गया है और जो इसका सक्तियों का बटवारा है वो तीन अनुसूचियों में है सूची है, संग सूची है, राज्य सूची है और संग सूची है संग सूची में केंदर सरकार के नियमों के जो विशे हैं वो बताएगे हैं राज्य सूची में वे विशे आते हैं जो राज्य सरकार उन पे नियम बना सकते हैं और समवर्थी सूची पे दोनों विशे आते हैं अर्थात यदि कोई ऐसा विशे है जैसे शिक्षा है तो वो संग सुचि संग भी उस पे नियम बना सकता है और समवर्ती भी जो राज्य भी उस पे नियम बना सकता है लेकिन जब ऐसी विवाद की स्तती होती है कि एकी विशय पे संग ने भी कानून बनाया है साथी राज्य ने भी उस पे कानून बनाया है तब आपका जो है द्वारा बनाया गे है जो कानून है वह सर उपरी माना जाएगा वह ही अपलाई किया जाएगा आचए अनुसुचि ने प्छ 54 अर्थाद भासा तीर इसमें नवी जो अनुसुचि part 2 में अपने को पता थारा भासाई थी जिनका उल्य किसमें किया गया था आगे चलते हैं नवी जो अनुसूची है उसमें संपति के दिकार का अधिगरण किया गया है ठीक है नवी अनुशूची सम्पति से सम्धित है, दसवी अनुशूची जो है वो आपके दल बदल से सम्धित है, अर्थात कोई भी दल एक विश्यस प्रावधान की बिना किसी दूसरी को दल का सदस्द से दूसरी दल में नहीं जा सकता, पहले अशा होता रहा था, बाद मे ये अनुसुची नंबर 10 डाल के इसको दल बदल के प्रावधन को खठोर किया गया है ताकि लोकतांतरिक विवस्ता को सुचार रूप से चलाये जा सके ग्यारवी अनुसुची जो है वो पंचायती राज संस्ताओं का उल्लेकिस में है वो ग्यारवी अनुसुची में दे गया है और बारवी अनुसुची सहरी शेत्र में स्वसंसन जो संस्ताओं का नगर निकायों से समंदित है नगर पालिका है नगर निगम है ये सारा उल्लेक अला सूकी डलबदल से संबतिता है नवी अन उची संपतििक धिगार से संभिंदत है आठवी अनसूची के बारे में बताया था आपने के भासा हों से सम्हिंदत है दूसरी अनसूची में तो है वो टिप्स भी याद हो सकते हैं एक बार पुनाएं इसको रिमाइंड करते हैं पहले अनुशूची गुणंतीस राज्य साथ के अंदर साशत प्रदेशों का उलेक है दूसरी अनुशूची में पदादिकार्यों के वेतन बत्तों का उलेक किया गया है तीसरी इस राज्यू का वर्णन है, सात्वी अनसूची में है, आपका सक्तियों का जो अनसूची है, सूची के तीन भाग बनाए है, संग सूची है, राज्य सूची है, समवर्ती सूची है, आठ मतलब भासा को ले सकते हैं, नो मतलब संपति के अधिकार से ले सकते हैं, दस का मतलब दल बदल का प्रावधन है, ग्यारवी में 15 संस्ताओं का उल्लेख है और बारवी अन्शूची में शहरी शेत्रों में स्वासाशन संस्ताओं का उल्लेख इसमें किया गया है, इस प्रकार ये 12 अन्शूचे होते हैं, सात्यों यदि ये ट्रिक आपको पसंद आई, तो आप हम मारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें, लाइक करें और शेर जरूर करें, ताकि और लोग भी वीडियो से प्रभावित हो सकें, लाभानवित हो सकें, थैंक्यू, थैंक्यू वेरी माच फ़र वाचिंग आवर वीडियो